तो हम ग्रहों के कॉस्मिक एनर्जी एक्सचेंज के बारे में चर्चा कर रहे थे। कोई भी ग्रह जब जैसे आपके लगन में स्थित होता है और कोई ग्रह जब उसके जस्ट सामने सप्तम भाव में स्थित होता है, तो आपस में इस प्रकार से ग्रहों का एनर्जी एक्सचेंज होता है एक दूसरे के साथ, और ये एनर्जी एक्सचेंज आपकी पूरी लाइफ पर बहुत ही स्ट्रॉन्ग इम्पैक्ट डालता है। तो यहाँ इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं किसी जातक का जैसे लगन में अगर सूर्य स्थित है और सप्तम में मंगल स्थित है, तो ऐसी कंडीशन में आपको किस प्रकार का प्रभाव इस एक्सचेंज में देखने को मिलेगा। देखिए, देखा जाए तो सूर्य है वो बहुत ही एनर्जी वाला ग्रह है, जैसे कि आप ऑलरेडी जानते हैं। सूर्य पिता का भी कारक है, सरकार का भी कारक है, और सूर्य अगर किसी का लगन में है तो हम ये भी बोल सकते हैं कि व्यक्ति बहुत आत्मविश्वासी होगा, बहुत फेमस हो सकता है वो। और फिर बात करें अगर मंगल की सप्तम भाव में, तो सप्तम का मंगल है तो निश्चित रूप से जो जातक है उसका जीवन साथी और खुद जातक भी बहुत ही ज़्यादा हम बोल सकते हैं एनर्जी वाला तो होगा ही, और काफ़ी जिद्दी होगा, काफ़ी अहम वाला होगा। बट ये दोनों के दोनों ग्रह एक दूसरे को देख रहे होते हैं, ऐसे में इन दोनों के बीच में एनर्जी का एक्सचेंज चल रहा होता है हर समय, और ये एक्सचेंज तब और ज़्यादा प्रभावी हो जाता है जब आपका मैरिज हो जाता है। तो यहाँ पे फर्स्ट हाफ ऑफ लाइफ और सेकंड हाफ ऑफ लाइफ दोनों में ही इसका इम्पैक्ट आपको बहुत स्ट्रांगली देखने को मिलेगा। देखिए, कोई व्यक्ति ऐसा हो सकता है जिसके सूर्य लगन में है और मंगल अगर सप्तम में है, तो आप अपने जीवन साथी को ज़्यादा डोमिनेट करेंगे। बट एक प्रॉब्लम सबसे बड़ी जो आपको आएगी इस केस में वो ये आएगी कि आप हालांकि कैरियर में बहुत अच्छा करेंगे नो डाउट, बट आपका डोमेस्टिक जो लाइफ है वहाँ कुछ ना कुछ दिक्कतें हमेशा ही लगी रहेंगी। जैसे कि हो सकता है परिवार वालों के साथ या जीवन साथी के साथ अच्छी नहीं बन रही, कोई ना कोई विवाद शुरू हो गया, आपस में कलह शुरू हो गई, आपस में इवन मारपीट शुरू हो गई या तर्क वितर्क शुरू हो गए, ऐसा करके। बट कैरियर को अगर आप देखेंगे तो कैरियर वाला जो फील्ड है उसमें बहुत ही बेहतर परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। मंगल जब भी यहाँ सूर्य को देख रहे होते हैं तो ऐसे में आपकी जो डेडिकेशन है किसी भी काम के प्रति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। फिर लोग आपको काफ़ी मान सम्मान देंगे, और सूर्य और मंगल दोनों ही लीडरशिप के भी कारक हैं, तो आप में लीडरशिप के गुण बहुत ही स्ट्रांगली देखे जा सकते हैं। ऐसा कोई व्यक्ति स्पोर्ट्स के फील्ड में, राजनीति में हो सकता है। ऐसा व्यक्ति कोई ऐसे फील्ड में भी हो सकता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा मैनेजमेंट करना पड़ता हो, जहाँ पे बहुत ज़्यादा एनर्जी की आवश्यकता हो, जहाँ पर बहुत ही हाई स्टैंडर्ड के डिसीजन लेने पड़ते हैं, जैसे कोई प्रशासनिक अधिकारी वगैरह, जो भी बहुत बड़े पदों पर जो सरकार में लोग काम करते हैं उनके ऐसे स्थितियां हो सकती हैं चार्ट में। बट जब हम बात करते हैं सप्तम भाव की, तो सप्तम भाव में मंगल बैठे हैं। मंगल बैठे होने की वजह से ये आप समझ लीजिए कि जीवन साथी भी ऑलमोस्ट आप जैसा ही होगा।
हालाँकि आप ज़्यादा जिद्दी होंगे और जीवन साथी पर ज़्यादा प्रभाव जमाएँगे, बट कुछ हद तक आपका जो जीवन साथी है वो भी आपके जैसे गुणों वाला ही होगा। तो ऐसे में आप अगर परस्पर इस एनर्जी का जो एक्सचेंज जो हो रहा है दोनों ग्रहों के बीच, इसको अगर बैलेंस कर पाए तो बहुत अच्छा जीवन जिएँगे। अगर आप यहाँ बैलेंस नहीं कर पाए तो आपको प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा आएगा। तो आपस में जीवन साथी के साथ भी और बहुत कुछ ऐसा हो सकता है कि परिवार के सदस्य या बहुत लोग जो आपके सामने आते हैं, आपसे मिलते हैं, उनके साथ भी कभी-कभी आप बहस कर सकते हो। बट नो डाउट यहाँ पर आपको मान सम्मान बहुत ज़्यादा अच्छा मिलेगा, नेम फेम बहुत ज़्यादा अच्छा मिलेगा। आप में हर काम को करने की इच्छा और हर रिजल्ट को प्राप्त करने की इच्छा बहुत स्ट्रांग रहेगी, तो पेशेंस की कमी अवश्य दिखेगी। फिर अगर देखा जाए तो सूर्य है वो निश्चित रूप से हम बोल सकते हैं आपको जॉब में अच्छी सफलता दिलाएगा, आपको कैरियर में बहुत ज़्यादा आगे लेकर जाएगा। ऐसे जातक अपने पिता के बहुत ज़्यादा चहेते हो सकते हैं और ऐसा भी हो सकता है कि आपके पिता कोई बहुत बड़े सरकारी पद पर रहे हों। सूर्य और मंगल की इस प्रकार की स्थिति आपको बहुत कोई बड़ा प्रशासनिक पद दे सकती है या हम बोले सरकारी क्षेत्र में बहुत आगे तक लेकर जा सकती है और आपकी जो पहुँच है वो बड़े-बड़े रेपुटेड लोगों तक हो सकती है, बहुत हाई प्रोफाइल लोगों तक हो सकती है। यहाँ बट सूर्य और मंगल आपके थोड़े नेचर को और बिहेव को ख़राब कर देंगे, तो इस वजह से आप में वो आक्रामकता जो रहेगी वो छुपी हुई नहीं रह सकती। तो यहाँ पे आप कोशिश करें कि जो एनर्जी का बैलेंस है दोनों के बीच में, एनर्जी को इम्बैलेंस ना होने दें। अगर एनर्जी इम्बैलेंस होती है तो आपकी डोमेस्टिक लाइफ के साथ साथ मैरिड लाइफ और बहुत कुछ आपका प्रभावित हो जाएगा। तो सूर्य जब भी किसी जातक के लगन में स्थित होते हैं तो निश्चित ही आपको अपना प्रभाव दिखाना है, मतलब आपका जो प्रभाव है दूसरों को बहुत स्ट्रांगली दिखेगा, बट जीवन साथी कुछ हद तक आपके अंडर ही काम करता हुआ नजर आएगा, या हम ये बोल सकते हैं कि वो थोड़ा आपसे दबेगा जरूर। अब देखिए मंगल यहाँ है तो डोमेस्टिक लाइफ और आपकी मैरिड लाइफ पीसफुल नहीं होने वाली है, ये भी आपको प्रॉब्लम आएगा। तो कभी-कभी ऐसा होगा जब आप दूसरे लोगों के लिए अपना जीवन जी रहे हैं, पब्लिक की सेवा ज़्यादा कर रहे हैं, लोगों के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, बट अपनी पर्सनल लाइफ और अपनी मैरिड लाइफ और डोमेस्टिक लाइफ से आप उतने खुश नहीं हैं। तो एक ऐसा पर्सन भी वो हो सकता है जो वास्तव में दूसरों की मदद के लिए हर समय आगे खड़ा हुआ है। इसके अलावा ऐसे जातकों को सरकार से बहुत ज़्यादा लाभ मिलने के चांसेस हैं, सरकार और पिता से भी लाभ मिलने के चांसेस हैं। हालाँकि आप अपनी राशि जरूर चेक कर लें, दोनों ही ग्रह कौन-कौन सी राशि में हैं ये भी आप देख लें तो बेहतर रहेगा। फिर आपका यहाँ पे सूर्य कितना स्ट्रांग है, मंगल कितना स्ट्रांग है, उन सब का भी फर्क बहुत ज़्यादा पड़ेगा। बट अगर आपको बहुत ही पीसफुल लाइफ जीनी है तो ये पीसफुल लाइफ जीने वाला एक्सचेंज नहीं है। यहाँ पर दोनों के अंदर ही अग्नि तत्व है और देखा जाए तो एनर्जी बहुत ही ज़्यादा है यहाँ पर। जब मंगल यहाँ बहुत ज़्यादा फायरी है और सूर्य भी फायरी है इवन, बट सूर्य का प्रभाव बहुत स्ट्रांगली हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि वैसे भी देखा जाए तो सूर्य सभी ग्रहों में एक राजा के समान है या उसके पास जो एनर्जी है वो सबसे बड़ा स्रोत भी है एनर्जी का, इस वजह से।
अब देखिए मंगल है, मंगल सप्तम में होने की वजह से नो डाउट आपका पार्टनर भी आपको काफ़ी डोमिनेट करने की कोशिश करेगा और पार्टनर का जो प्रभाव है आपकी लाइफ पर बहुत स्ट्रांगली रहने वाला है। अब इस बात की संभावना बहुत ज़्यादा बनती है कि आपकी मैरिज होने के बाद में आपकी लाइफ में कोई बड़ा बदलाव आ सकता है और वो जो बड़ा बदलाव होगा वो कैरियर में होगा। हाँ, डोमेस्टिक लाइफ में ज़रूर प्रॉब्लम्स रहेंगी, बट कैरियर में नो डाउट आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे। तो ऐसे में आपको कैरियर पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस देना चाहिए और सबसे मेन बात आपको एनर्जी को बैलेंस करना ही पड़ेगा। अगर आप इन दोनों की एनर्जी को या इन दोनों की जो एक्सचेंज हो रही है एनर्जी उसको आप बैलेंस नहीं कर पाए तो आपको काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं, काफ़ी मुश्किलें आ सकती हैं। फिर यहाँ पर आपको जीवन साथी से सेपरेशन या डिवोर्स जैसी स्थितियाँ भी देखने को मिलेंगी और आपस में जो एक दूसरे के बीच में कलह है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। पर अगर हम देखें तो सूर्य है वो बहुत स्ट्रॉन्ग डेडिकेशन देता है, आत्मबल बहुत ज़्यादा देता है। तो ऐसे जातक के लिए जीवन में कोई भी प्रकार का कठिन से कठिन कार्य करना बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। और मंगल भी क्योंकि सूर्य को एनर्जी दे रहे हैं, सूर्य को वो फायरी एनर्जी दे रहे हैं, इस वजह से ऐसा जातक अपने जीवन में बहुत आगे तक जा सकता है, जो वो चाहे वो कर सकता है, उसमें एनर्जी की प्रधानता है। और साथ साथ में ऐसी कंडीशन भी है जातक की जहां पर वो बहुत ही कोई ख़राब कंडीशन हो, जहां पर बहुत ही क्विकली डिसीजन लेने पड़ते हों, जहां पे सडनली कोई ना कोई काम करना पड़ता हो, और लोगों को लीड करने के मामले में तो हालांकि उनमें एबिलिटी होती ही होती है। और देखा जाए तो सबसे मेन बात एक और है, यहाँ पर आपका जो व्यक्तित्व है, व्यक्तित्व का प्रभाव बहुत स्ट्रांग देखने को मिलेगा। बहुत ही चमत्कारिक व्यक्तित्व आपका हो सकता है, बहुत ही प्रभावशाली व्यक्ति आप हो सकते हैं। साथ ही सरकार के साथ आपके बहुत बेहतर संबंध हो सकते हैं और कोई बड़ा पद आपके पास हो सकता है। ये इस केस में आपको हमेशा कभी-कभी दूसरों से जो मान सम्मान है वो निश्चित रूप से मिलेगा हालांकि, बट आपके नेचर की वजह से, आपके बिहेव की वजह से आपको परेशान होना पड़ सकता है। फादर का भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल आपकी लाइफ में रहने वाला है। फिर आप ये देख लें कि सूर्य और मंगल जो हैं वो आपके चार्ट में कौन-कौन से भावों के स्वामी हैं, वो भी आपको चेक करना जरूरी है। इसके बाद देखिए यहाँ पर किसी भी दूसरे ग्रह का प्रभाव भी हो सकता है, जैसे कि कोई शनि का प्रभाव या Rahu या Ketu का प्रभाव, तो वो सब आपको देखना पड़ेगा। बट हम अगर एक एक्सचेंज की यहाँ बात करें आपस में एनर्जी एक्सचेंज की, तो यहाँ पे दोनों की दोनों में जो एनर्जी है वो लगभग एक जैसी है, कोई ज़्यादा बड़ा डिफरेंस नहीं है। तो ऐसे में जातक के लिए काम करना बहुत इजी हो जाएगा, दूसरों को अपने अंडर में काम देना, दूसरों का जो काम है मतलब अपना काम मैनेज करवाना दूसरों से और ये सब। तो ऐसे में आप करियर वाइज बहुत ही डेडिकेशन रखेंगे और करियर ओरिएंटेड पर्सन होंगे और काफ़ी ज़िद्दी होंगे, घरेलू लाइफ में भी काफ़ी जिद करेंगे। ये प्रभाव आपको देखने को मिल सकते हैं इस कॉस्मिक एनर्जी एक्सचेंज में।